अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी अंडा और मसूर पुलाव की रेसिपी। तो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बनाने के लिए आप मेरा ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। तो फिर इसे बनाने के लिए मैंने एक पैन में अराउंड थ्री टू फोर टेबलस्पून तेल गरम किया है। जैसे ही तेल गरम हो जाए मैं इसमें ऐड करूँगी प्याज। यहाँ पे मैंने तीन बड़ी साइज़ की प्याज को इस तरह से फाइनली स्लाइस करके ऐड किया है और प्याज को हम अच्छे से सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लेंगे। और जब प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। यहाँ पे मैंने दो टमाटर को इस तरह से रफली चॉप करके इसमें ऐड किया है और इसे हम अच्छे से सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लेंगे। तो अभी आप यहाँ देख सकते हैं टमाटर अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो मैं इसमें ऐड करूँगी अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और हरी धनिया का पेस्ट। अराउंड फोर टेबल स्पून ये पेस्ट मैंने इसमें ऐड किया है और इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अभी हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर, हाफ़ टी स्पून मैं इसमें धनिया पाउडर ऐड करूँगी, हाफ़ टी स्पून मैं इसमें हल्दी पाउडर ऐड करूँगी और वन एंड हाफ़ टी स्पून मैं इसमें लाल मिर्च का पाउडर ऐड करूँगी। और इन सब पाउडर स्पाइसेस को ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे एक मिनट के लिए और फिर हम इसमें ऐड करेंगे मसूर। यहाँ पे मैंने अक्खी मसूर को हाफ एन आवर के लिए भिगो के रखा था पानी में और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसमें ऐड करेंगे दही। Around two to three tablespoon दही मैंने ऐड किया है और दही को हम अच्छे से पका लेंगे एक मिनट के लिए। तो आप यहाँ देख सकते हैं दही जो है अच्छे से पक चुकी है। तो अभी हम इसमें ऐड करेंगे पानी। सो टोटल मैंने यहाँ पे थ्री कप पानी ऐड किया है। तो पानी ऐड करने के बाद एक बार हम इसे अच्छे से मिक्स करके इसमें हम नमक ऐड करेंगे। वन टेबलस्पून मैंने इसमें नमक ऐड किया है, आप अपने हिसाब से ऐड कीजिए। और फिर हम इसे मिक्स करके ढक के पानी बॉईल होने तक पकाएंगे। और एक तरफ से मैंने यहाँ पे पैन में अराउंड वन टेबलस्पून तेल गरम किया है। जब ये तेल गरम हो जाए तो मैंने इसमें ऐड किए हैं बॉईल किए हुए अंडे। यहाँ पे मैंने चार से पाँच बॉईल किए हुए अंडों को इस तरह से कट लगाकर इसमें ऐड किया है। इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक ये ब्राउन हो जाए हल्के से। फिर मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा नमक ऐड किया है, हाफ़ टी स्पून हल हल्दी और हाफ़ टी स्पून मैंने इसके ऊपर लाल मिर्च ऐड की है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये मिक्स हो गए हैं, अच्छे से फ्राई हो गए हैं। हम फ्लेम को ऑफ करके इसे साइड में रख देंगे। और दूसरी तरफ से आप यहाँ देख सकते हैं पानी भी अच्छे से बॉईल होना स्टार्ट हो गया है। तो अभी हम इसमें चावल ऐड करेंगे। मैंने वन एंड हाफ कप चावलों को इस तरह से भिगो के रखा था। तो मैंने ज़ीरा राइस लिया है, आप चाहे तो बासमती राइस भी ले सकते हैं। तो वन एंड हाफ कप चावल के लिए मैंने इसमें ऑलरेडी तीन कप पानी ऐड किए थे। तो हम इसे ढककर पकने के लिए रख देंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं दस से पंद्रह मिनट के बाद इसका जो पानी है अच्छे से सूख चुका है, बस हल्का सा पानी इसमें बचा है। तो जो अंडे हमने बॉईल करके फ्राई किए थे वो हम इसमें ऐड करेंगे इस तरह से।
अंडों को ऐड करने के बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा पुदीना ऐड करेंगे फ्लेवर के लिए और इसे ढककर हम पाँच मिनट के लिए दम होने तक पकाएंगे। तो पाँच मिनट हो गए हैं फ्रेंड्स इसे पकते हुए। आप यहाँ देख सकते हैं इसका पानी भी अच्छे से सूख चुका है, स्टीम आ रही है, तो ये बिल्कुल रेडी हो गए हैं। आप इसे गर्मा गर्म रायते के साथ सर्व कीजिए। तो फिर चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करना। अल्लाह हाफिज़।